Hello guys, क्या हाल चाल? एकदम बढ़िया। तो चलिए शुरू करते हैं फिर आज का लेक्चर। मेरा नाम है मोहित और आप लोग देख रहे हैं आपका अपना चैनल Accounts Vala. तो चलिए शुरू करते हैं। गाइस, आज हम करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन से लेके क्वेश्चन ट्वेंटी फोर तक। आइए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे सॉल्यूशन सिक्सटीन। क्या है देखते हैं इस क्वेश्चन में। Messrs Auto Aid Delhi purchased five hundred pieces of car horn. इन्होंने क्या खरीदा है? कार के horn at the rate two hundred each, एक दो सौ रुपये का है। लेस करना है टेन परसेंट Trade Discount उसमें से, ठीक है, plus I G S T at the rate twelve percent, और उसके बाद आपको टैक्स लगाना है बारह percent I G S T. I G S T क्यों आ रहा है यहाँ पे आगे पता चल जाएगा। फ्रॉम मैसर्स ऑटो हॉर्न, किससे खरीदा है? ऑटो हॉर्न से। कहाँ के हैं? चंडीगढ़ के। आप दिल्ली के, ये चंडीगढ़ के। स्टेट चेंज हो गया इसीलिए I G S T आया। इंटर स्टेट में आपका I G S T आता है और इंट्रा स्टेट में C G S T और S G S T. Intra means within state यानी सेम स्टेट, और इंटर इंटर स्टेट मीन्स एक स्टेट से दूसरे स्टेट में, जैसे दिल्ली से चंडीगढ़। अगर दिल्ली की दिल्ली में होता तो इंट्रा स्टेट होता। पूछा है what is the invoice value, आपको इनवॉइस वैल्यू बतानी है क्या है। आइए तो फिर करते हैं। सबसे पहले लिखें क्या purchase प्राइस। इसमें आपको उसने इनवॉइस वैल्यू पूछी है, मैं आपको एंट्री भी बताऊंगा। Purchase price of five hundred car horns at the rate two hundred each, एक दो सौ का है, तो आपका कितना हो जाएगा ये पाँच सौ इंटू दो सौ, ये आपका हो जाएगा अमाउंट एक लाख रुपए। ये एक लाख रुपए बन गया आपका। उसके बाद आपको बोला है लेस करना है ten percent trade discount, less ten percent trade discount, ये कितना हो जाएगा? टेन थाउजेंड हो जाएगा। ये आपका आ गया नाइन्टी थाउजेंड। ये आपकी आ गई नेट purchase प्राइस जो Trade Discount के बाद है, यानी value of goods, net purchase price. तो बुक्स में आप अपनी purchase इतने की ही रिकॉर्ड करेंगे, purchase अकाउंट आपका इतने से ही डेबिट होगा, क्योंकि Trade Discount के बाद जो वैल्यू आती है उसको हम purchase या sale मानते हैं, क्योंकि Trade Discount को हम इनवॉइस से ही सॉरी sale प्राइस से ही या purchase प्राइस से ही डायरेक्ट लेस कर देते हैं, उसके अलग से रिकॉर्डिंग नहीं होती। तो आप बुक्स में purchase कितने की दिखाएंगे? नाइन्टी थाउजेंड की। अब इस वैल्यू पे आपका टैक्स लगेगा, क्योंकि जो Trade Discount के बाद वैल्यू आती है उस पर आपका जी एस टी लगाते हैं। हम ऐसा कर चुके हैं, मैं आपको जस्ट रिकॉल करा रहा हूँ। Add twelve percent I G S T. और आप purchase कर रहे हैं तो IGST का नाम होगा out sorry input I G S T. जब purchase करते हैं तो आपको पे करना पड़ता है, उसका नाम होता है इनपुट। तो ट्वेल्व परसेंट नाइन्टी थाउजेंड का हो जाएगा दस हज़ार आठ सौ। तो टोटल आ गया एक लाख आठ सौ। टोटल आ गया आपका एक लाख आठ सौ। ये हो गई आपकी इनवॉइस वैल्यू, यानी आपको इतने रुपए पे करने हैं किसको, मैसर्स ऑटो हॉर्न को। और आपने कैश में नहीं पेमेंट करी तो ये आपके क्रेडिटर हैं। आइए इसकी एंट्री दिखाता हूँ। क्वेश्चन में इतना ही पूछा था आपसे, अब मैं आपको एंट्री भी करके दिखाता हूँ। प्रॉपर लिखेंगे in the books of mess auto Messrs Auto at Delhi journal. मैं आपको एंट्री करके दिखाता हूँ direct. Purchases account debit input I G S T account debit to Messrs Auto Horns. Auto Horn से ख़रीदा आपने, to Messrs Auto Horns. Purchase में कितना आएगा, नाइन्टी थाउजेंड। purchase में जो Trade Discount के बाद की फिगर आती है वो लिखते हैं purchase में या sale में। टैक्स कितना लगाया, दस हज़ार आठ सौ I G S T. Total कितने पे करने हैं, इनवॉइस वैल्यू यानी कितने रुपये पे करने हैं आपको, आपको पे करने हैं एक लाख आठ सौ। किसको, मैसर्स ऑटो हॉर्न को। तो ये अमाउंट आपका आ गया पेबल। नरेशन क्या हो जाएगी, being goods purchase from Messrs Auto Horn. Cash नहीं बोला था इसलिए आपका क्रेडिटर बढ़ा लाइबिलिटी में, क्योंकि कुछ ना बोले तो उधार होता है। आगे आगे क्या बोल रहा है, सेकंड क्वेश्चन सेवनटीन क्वेश्चन देखते हैं। ये आपका कंप्लीट हो गया है। मैसर्स बेस्ट ट्रेडर दिल्ली के हैं, purchase कर रहे हैं फाइव हंड्रेड पार्कर पेन, एक दो सौ का है। लेस करना है Trade Discount पंद्रह परसेंट, किससे खरीद रहे हैं, लक्सर पेन से, जो दिल्ली के हैं। ये कहाँ के थे, ये भी दिल्ली। आप कहाँ के, आप भी दिल्ली, तो सेम स्टेट है, इसीलिए बोला है C G S T and S G S T levied six percent each. Further cash discount was allowed five percent as the payment was made within specified time. बोले Cash Discount भी दे देंगे अगर वो जितना टाइम हम बोलेंगे उतने में वो पैसा दे देगा। अगर विद इन स्पेसिफाइड टाइम, मतलब जो टाइम हम बताएंगे पाँच दिन दस दिन, उसमें अगर पैसा दे देगा तो हम उसे Cash Discount भी देंगे। और Cash Discount को हम डिस्काउंट अलाउड या डिस्काउंट रिसीव बोलते हैं, उसकी बुक्स में रिकॉर्डिंग होती है। What will be the amount of trade discount and cash discount. आपसे पूछ रहा है Trade Discount का अमाउंट भी बताओ और Cash Discount का अमाउंट भी बताओ। तो सबसे पहले तो मैं आपको इसका वर्किंग कराता हूँ और एंट्री भी करा दूंगा बाद में। सॉल्यूशन सेवनटीन देखिए मेरे साथ साथ।
सबसे पहले आपको लिखना है purchase प्राइस, जैसे ऊपर लिखा था। purchase प्राइस कितना है, five hundred Parker pens at the rate two hundred. तो फाइव हंड्रेड को आप टू हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, ये आपका आ जाएगा टेन थाउजेंड, सॉरी ये आपका आ जाएगा एक लाख। और फिर क्या बोला है, फिर बोला है इसमें लेस करना है Trade Discount, तो आप लेस कर देंगे फिफ्टीन परसेंट Trade Discount, ये आपका हो जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड। एक तो Trade Discount ही पूछा था तो आपका वो आ गया। ये आपकी वैल्यू आ गई नेट purchase प्राइस, जिससे आप purchase रिकॉर्ड करते हैं, नेट purchase प्राइस जो Trade Discount लेस करने के बाद आता है, जिस वैल्यू पे आप अपनी purchase को रिकॉर्ड करते हैं। बोला है Cash Discount भी दे देंगे अगर टाइम पे पेमेंट कर दे, तो उसने पूछा है आप Cash Discount और Trade Discount का अमाउंट बताओ। तो हम मान के चल रहे हैं कि वो क्वेश्चन में टाइम पे पे कर रहा है तभी Cash Discount पूछा है। तो अब आपको इस पर पहले लगाना है tax, add C G S T और S G S T. Purchase कर रहे हैं तो input C G S T at the rate six percent और input S G S T at the rate six percent. तो एट्टी फाइव थाउजेंड का सिक्स परसेंट कितना होगा, आइए देखते हैं। ये आपका होगा fifty one hundred. Eighty five thousand का निकालेंगे six percent fifty one hundred, और एट्टी फाइव थाउजेंड का दोबारा six percent fifty one hundred. तो टोटलिंग हो जाएगी आपकी पचासी दस पचानवे, ninety five thousand two hundred rupees. ये आपकी आ गई इनवॉइस वैल्यू, जितने का आपका बिल बना होगा, जैसे पिछले क्वेश्चन में आई थी इनवॉइस वैल्यू यानी अमाउंट पेबल, इसको आप अमाउंट पेबल भी बोल सकते हैं। आपको इतने पे करने थे, लेकिन अब वो बोला आप Cash Discount का अमाउंट बताओ, तो हम एजम्पशन ले रहे हैं कि वो टाइम पे पे कर रहा होगा, इसीलिए पूछ रहा है Cash Discount भी, क्योंकि Cash Discount आपको कब मिलता है, जब आप पेमेंट करते हैं टाइम पे तब मिलता है। यानी Cash Discount आपका रिलेटेड विद पेमेंट, पेमेंट नहीं करोगे तो मिलेगा ही नहीं। और पेमेंट भी कब, जब आपको जितना टाइम बोला है उतने टाइम में कर दो, मीन्स अर्ली पेमेंट। तो इस क्वेश्चन में बोला है स्पेसिफाइड टाइम में वो पे कर रहा होगा, तभी हमें पूछा Cash Discount बताओ, तो हम मान रहे हैं उसने पेमेंट कर दी टाइम पे, जितना टाइम उसे दिया गया था, तो लेस करेंगे Cash Discount भी।
है ये क्रेडिट purchase ही, जब वो बाद में पे करेगा तो जब वो टाइम पे पे कर देगा तो उसे छूट मिल जाएगी Cash Discount की भी। वो किस अमाउंट पे होगी, ninety five thousand two hundred पे होगी at the rate five percent. ये आपका अमाउंट निकल के आएगा चार हज़ार सात सौ साठ, फोर सेवन सिक्स जीरो। तो आपको अब नेट कितना पे करना था, आपने कितना पे करा, घटा दीजिए zero ninety thousand four forty, ninety thousand four forty आपने एक्चुअल पे करा। आइए इसकी एंट्री और देख लेते हैं कैसे बनेगी। आपने purchase करी है तो purchase तो आपकी क्रेडिट ही है, क्योंकि आपने उसे हैंड टू हैंड पैसा नहीं दिया, एक स्पेसिफाइड टाइम के बाद दिया। तो जिस समय खरीदे उस समय तो गुड्स क्रेडिट पे थे, तो purchase अकाउंट डेबिट कितना आ जाएगा डेबिट में, जो आपकी नेट purchase प्राइस होती है that is eighty five thousand, जो Trade Discount घटाने के बाद आती है। फिर इस पर आपका input C G S T कितना, फाइव थाउजेंड वन हंड्रेड। इस पर आपका input S G S T five thousand one hundred और टू आप पे करेंगे किसको, क्रेडिटर को। तो आपको क्रेडिटर का नाम लिखना है। क्रेडिटर का नाम क्या है, लग्जर पेन, लग्जर पेन्स लिमिटेड, ये दिल्ली के हैं। कितना पे करना था, ninety five thousand two hundred, इतना आपको पे करना था। और आपने जब टाइम पे पे कर दिया होगा इतना आपको पे करना था, यानी क्रेडिटर आपका ninety five thousand two hundred से बढ़ा। और जब आपने पे कर दिया होगा तो क्या एंट्री होगी, आइए देखते हैं। तब आपने एंट्री करी होगी, पेमेंट कर दिया आपने, कुछ नहीं पता आपको तो मान लेते हैं कैश या बैंक किसी से भी पेमेंट करी होगी, सॉरी कैश बैंक तो क्रेडिट होगा। पेमेंट करेंगे तो लग्जर पेन्स आपका डेबिट होगा, क्रेडिटर आपका डेबिट हो जाएगा कितने से, पूरे ninety five thousand two hundred से। कैश या बैंक आपका क्रेडिट होगा जिस चीज़ से भी आप पेमेंट करेंगे, कितने से, नाइन्टी थाउजेंड फोर फोर्टी से, क्योंकि आपने पेमेंट करी है आफ्टर Cash Discount, क्योंकि मैं एजम्पशन ले रहा हूँ उसने टाइम पे पेमेंट कर दिया है, तभी क्वेश्चन ने बोला कि आप Cash Discount भी निकाल के बताओ। तो एंट्री भी Cash Discount निकालने के बाद यही बनेगी। और आपको फ़ायदा हुआ कितने का, इतने का आपको मिल गया डिस्काउंट, तो to discount received, to discount received four seven six zero, ये आपका है डिस्काउंट। तो आपकी एंट्री क्या करी, पहले आपने एंट्री करी क्रेडिट purchase की, ये एंट्री थी, और आपने टाइम पे जब पेमेंट कर दी तो क्रेडिटर लाइबिलिटी खत्म हो गई, डेबिट, कैश या बैंक में पे करा होगा एसेट कम हो गया क्रेडिट, और डिस्काउंट रिसीव आपका रेवेन्यू है, फ़ायदा हो गया, इनकम हो गई क्रेडिट। आइए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर एटीन में आपको करा चुका हूँ ओपनिंग एंट्री का। Question number nineteen same opening entry का है, तो एटीन जैसा है वैसे ही आप कर लेंगे नाइनटीन को भी। ट्वेंटी देखते हैं, Messrs Auto Help Delhi purchase कर रहे हैं five hundred pieces of motorcycle, hundred की एक है, मोटरसाइकिल हॉर्न खरीद रहे हैं, हंड्रेड का एक है, प्लस करना है IGST, किससे खरीद रहे हैं, जीएस ऑटो से, जो गाजियाबाद के। आप कहाँ के, दिल्ली के, जिससे खरीद रहे हैं वो गाजियाबाद के, इसीलिए IGST लगाना है। Trade Discount आपको कितना मिला है, टेन परसेंट, और कैश काउंट लिखा है five percent if payment is made within seven days. अगर सात दिन में पेमेंट दे दी तो कैश काउंट भी मिल जाएगा। Messrs Auto Help made the payment after thirty days, लेकिन उसने पेमेंट कब दी, आफ्टर थर्टी डेज। तो एक बात तो क्लियर हो गई, Cash Discount नहीं मिलेगा। क्या पूछा है क्वेश्चन ने आगे, determine the amount of trade discount and cash discount. Entry नहीं करनी, मैं आपको एंट्री भी कराऊंगा, लेकिन आपको Trade Discount का अमाउंट तो निकाल लोगे, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो तो आपकी sale वैल्यू या purchase वैल्यू पर निकलता है। लेकिन कैश काउंट आपका किस पे होता है, जो आप अमाउंट पे करते हो, पेमेंट से रिलेटेड होता है Cash Discount. या तो आप पे करोगे या आपको पैसा मिलेगा। तो अगर पेमेंट नहीं है तो आपका कैश काउंट नहीं आएगा। और इस क्वेश्चन में बोला है अगर आप सेवन डेज में पे कर दोगे तो Cash Discount मिलेगा, लेकिन आप पे कर रहे हो थर्टी डेज में, it means आपको कैश डिस्काउंट नहीं मिलेगा। आइए करते हैं। क्वेश्चन नंबर है आपका ट्वेंटी, सॉल्यूशन ट्वेंटी। सबसे पहले क्या लिखना है आपको, purchase प्राइस, जैसा आप पहले कर रहे थे बिल्कुल वैसे ही। purchase प्राइस आपका है फाइव हंड्रेड इंटू हंड्रेड, पाँच सौ खरीद रहे हैं, सौ का एक है, तो ये सारी फिगर रुपीस में है। ये आपका हो जाएगा फिफ्टी थाउजेंड, ये आपका हो जाएगा फिफ्टी थाउजेंड। आगे देखते हैं, आगे आपको लिखा है कि आपको देना है Trade Discount, तो लेस कर देते हैं इसमें से। Trade Discount आपका कितना है, ten percent, ten percent trade discount, ये आपका हो गया फाइव थाउजेंड। तो एक आंसर तो आपका आ भी गया। उसने पूछा था Trade Discount बताइए और Cash Discount बताइए, तो आपका Trade Discount तो आ भी गया फाइव थाउजेंड, ये देखिए। अब ये आपका है नेट purchase प्राइस, कि जिस वैल्यू पे आप अपनी purchase रिकॉर्ड करेंगे, नेट purchase प्राइस, जिस अमाउंट पे आपकी purchase रिकॉर्ड होती है, जिसमें आप जिस अमाउंट से आप purchase को डेबिट करते हैं, रिकॉर्ड का मतलब। आगे अब इसमें आप टैक्स लगाएंगे, प्लस input I G S T. I G S T क्यों? क्योंकि आप हो दिल्ली के और जिससे खरीद रहे हो वो है यूपी का, गाजियाबाद यूपी का है। तो यूपी का होने का मतलब स्टेट चेंज हो गया, that is inter state. और जब खरीदते हैं तो जीएसटी का नाम होता है इनपुट जीएसटी, और जब पैसा मिलता है जीएसटी का तो होता है output जीएसटी। आपको पे करना है तो नाम होता है इनपुट। तो फोर्टी फाइव थाउजेंड का एट the rate कितने परसेंट, ये आपका है twelve percent. Forty five thousand का ट्वेल्व परसेंट कितना होता है देखते हैं। ये आपका होता है फिफ्टी फोर हंड्रेड, पाँच हज़ार चार सौ। तो टोटल आ गया आपका फिफ्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड। ये आपका आ गया इनवॉइस वैल्यू या अमाउंट पेबल, जो टैक्स लगाने के बाद आती है, यानी इतने का बिल बना, इतना आपको पे करना था, अमाउंट पेबल इतना आपको पे करना था। अब आपने सेवन डेज में तो पे किया नहीं, तो आपको Cash Discount नहीं मिलेगा। तो आप क्या लिखेंगे, since payment is not made within seven days, therefore cash discount is not received. क्योंकि आपने ख़रीदे हैं और आप पेमेंट करते तो आपको डिस्काउंट रिसीव होता, लेकिन आपने टाइम पे पे नहीं करा तो आपको Cash Discount नहीं मिलेगा। Therefore cash discount is not received. अब आपको मैं एंट्री भी बताता हूँ कि एंट्री कैसे करते हैं इस क्वेश्चन की। पहले तो आप purchase की एंट्री करते, क्योंकि purchase तो क्रेडिट पे ही है, क्योंकि आपने पेमेंट उसे तीस दिन बाद दी है, तो जब खरीदे होंगे उस समय तो क्रेडिट पे ही था। तो purchases account debit input I G S T, क्योंकि यहाँ पे स्टेट चेंज है। टू आपका क्रेडिटर का नाम, क्रेडिटर का नाम क्या है, क्रेडिटर का नाम है Messrs G S auto Ghaziabad, Messrs G S auto. तो आपका purchase में आएगा नेट purchase प्राइस, जो आपका Trade Discount घटाने के बाद आता है। Input IGST में आपका आएगा जो आपने टैक्स लगाया है नेट purchase प्राइस पे five thousand four hundred. Total आपका क्रेडिटर हो गया कितने का, पचास हज़ार चार सौ का। इतना अमाउंट पेबल है आपके लिए, इतना आपको पे करना था। अब आपने पेमेंट करी थर्टी डेज बाद, लेकिन आपने सात दिन के अंदर नहीं करी तो Cash Discount आपको नहीं मिला, यानी आपने पूरा पे करा। तो पे आप जब करेंगे तो क्रेडिटर लाइबिलिटी खत्म हो जाएगी, तो मैसर्स जी एस ऑटो आपका हो जाएगा डेबिट, क्रेडिटर है आपका, लाइबिलिटी कम हो जाएगी, डेबिट होता है, टू कैश या बैंक, कुछ नहीं बताया तो मैंने दोनों करके लिख दिया पचास हज़ार चार सौ, पचास हज़ार चार सौ। तो ये आपका हो गया बीइंग अमाउंट पेड। मुझे उम्मीद है आपको ये वाला क्वेश्चन भी समझ में आ रहा होगा। आइए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखते हैं। Name the accounts to be recorded along with the amount for payment to Ajay of rupees forty eight hundred by cheque in full settlement of rupees five thousand. बोल रहे कौन सा अकाउंट क्रेडिट होगा, नेम बताओ उस अकाउंट का जो क्रेडिट होगा साथ में, अलोंग विद साथ में पेमेंट टू अजय, जब आप अजय को पेमेंट करोगे by cheque in full settlement of rupees five thousand. तो आपको पता है जब पेमेंट करोगे अजय को तो अजय डेबिट होगा, चेक से पे करोगे तो बैंक क्रेडिट होगा। बोल रहे साथ में एक अकाउंट और क्रेडिट होगा। क्यों बोल रहे हैं ऐसा? क्योंकि पेमेंट करनी है आपको फाइव थाउजेंड, फुल सेटलमेंट हो रहा है, आप पे कर रहे हो फोर्टी एट हंड्रेड, तो दो सौ का आपको फ़ायदा हो रहा है। ये आपके लिए फ़ायदा क्या है? Cash discount receive, cash discount receive. जो पेमेंट से डिस्काउंट रिलेटेड होता है वो Cash Discount होता है। तो आपको पे करने थे फाइव थाउजेंड, आपने पे करे फोर्टी एट हंड्रेड, तो दो सौ का फ़ायदा हुआ जिसका नाम है डिस्काउंट रिसीव। तो दूसरा अकाउंट कौन सा क्रेडिट होगा साथ में? Discount receive. यही क्वेश्चन ने पूछा है कि उस अकाउंट का नाम बताओ जो साथ में क्रेडिट होगा जब पेमेंट करोगे चेक से अजय को फाइव थाउजेंड के बदले फोर थाउजेंड एट हंड्रेड। तो आप सिंपल लिख सकते हो discount receive account is credited, but मैं आपको पूरी प्रॉपर एंट्री करके दिखाता हूँ। आइए देखते हैं सॉल्यूशन नंबर ट्वेंटी वन। क्या एंट्री बनेगी? आप पेमेंट करेंगे तो अजय आपका डेबिट हो जाएगा, टू चेक से पेमेंट कर रहे हैं तो बैंक क्रेडिट होगा, और टू आपका डिस्काउंट रिसीव्ड। क्वेश्चन ने पूछा था आपको कि कौन सा अकाउंट साथ में क्रेडिट होगा, तो आप पूरी एंट्री बता दीजिए और बता दीजिए कि along with bank discount receive is credited. यहाँ पे आप लिखेंगे फाइव थाउजेंड, यहाँ पे आप लिखेंगे फोर थाउजेंड एट हंड्रेड, यहाँ पे लिखेंगे टू हंड्रेड, क्योंकि पेमेंट करनी है पाँच हज़ार रुपये, पेमेंट करनी है फाइव थाउजेंड रुपीज़, आप पे कर रहे हैं forty eight hundred by cheque और फुल सेटलमेंट, तो आपका पूरा सेटलमेंट हो गया फोर्टी एट हंड्रेड दे के ही, तो दो सौ हो गया आपका फ़ायदा। तो यहाँ पे आप साथ में लिख सकते हैं along with bank discount received account is credited. ये मैं आपको लैंग्वेज में समझा रहा हूँ, क्वेश्चन ने जो पूछा था। आप एंट्री करके दिखा सकते हैं और ये भी लिख सकते हैं, और दोनों कर देंगे तो बहुत ही बढ़िया है। और एंट्री तो करिए ही करिए ताकि आपको बेटर समझ में आए। आइए क्वेश्चन नंबर देखते हैं नेक्स्ट ट्वेंटी टू। ये क्वेश्चन क्या है आपका? Pass entry for sale of goods. आपको गुड्स बेचने की एंट्री करनी है बाय राहुल। राहुल ने बेचे जो दिल्ली का है, किसको बेचे? अनीस के।
by Rahul, sorry pass journal entry for sale of goods by Rahul. किसको बेचे? दिल्ली टू अनीस। जो अनीस को बेचे वो भी दिल्ली का है। For rupees ten thousand. Goods कितने के बेचे? दस हज़ार के। Less ten percent trade discount, और आपको दस परसेंट Trade Discount दिया है और two percent cash discount. Assume payment is received at the time of sale. पैसा आपको हैंड टू हैंड मिल गया है। C G S T S G S T six percent, क्योंकि आप भी दिल्ली के, राहुल भी दिल्ली का, सॉरी अनीस भी दिल्ली का। आप और राहुल जिसने माल बेचा है, अनीस है दिल्ली का जिसको माल बेचा है, तो दोनों दिल्ली के हैं, तो sale की सिंपल एंट्री करनी है। आइए करते हैं। सॉल्यूशन है आपका ट्वेंटी टू। क्या करना है सबसे पहले आपको, सबसे पहले आपको वर्किंग बना के देता हूँ मैं ताकि आपको समझाने में आसानी हो। यहाँ पे आपका sale प्राइस कितना है? टेन थाउजेंड का है। लेस करना है Trade Discount, तो बहुत सिंपल है। आपका जो लिस्ट प्राइस है, इसे हम लिस्ट प्राइस भी बोल सकते हैं, एम आर पी भी बोल सकते हैं। ये कितनी है रुपीस में? ये आपकी है टेन थाउजेंड। लेस करना है Trade Discount. Trade Discount आपको पता है डायरेक्ट sale की वैल्यू या purchase की वैल्यू से लेस करते हैं। Less trade discount at the rate ten percent, तो ये आपका हो गया वन थाउजेंड, नाइन थाउजेंड आ गई फिगर। ये आपकी आ गई नेट sale प्राइस या नेट sale वैल्यू कि इतने रुपए आपको मिलने हैं डेटर से sale के। sale आप अपनी बुक्स में इतने रुपए से रिकॉर्ड करेंगे, sale वैल्यू, इस पर टैक्स लगाएंगे अलग बात है। जो sale रिकॉर्ड करेंगे रेवेन्यू वो नाइन थाउजेंड से रिकॉर्ड करेंगे, जैसे purchase में करते थे डिस्काउंट लेस करने के बाद। अब इसमें ऐड करेंगे आप CGST और SGST, और मैंने यहाँ पे एक वर्ड नहीं लिखा है, आप लोग लिखिए output C G S T, output S G S T, क्योंकि जब हम sale करते हैं तो हमें टैक्स लेना होता है और उसको हम बोलते हैं आउटपुट जीएसटी। तो CGST है तो output CGST हो गया, SGST है तो output SGST हो गया। नाइन थाउजेंड का सिक्स परसेंट के हिसाब से लेना है, तो नौ छः चौवन, फाइव फोर्टी, फाइव फोर्टी, ये आपका आ गया टेन थाउजेंड एट्टी, दस हज़ार अस्सी। अब ये आपका है एक्चुअल टोटल कि इतने रुपए आपको मिलने चाहिए थे, अमाउंट रिसीवेबल इतने आपको मिलने चाहिए थे, डेटर आपका इतना बनना चाहिए था, लेकिन वो हैंड टू हैंड पेमेंट दे रहा है। क्या लिखा है क्वेश्चन में आगे, assume payment is received at the time of sale. Sale के समय पैसा दे रहा है तो आप उसे Cash Discount भी दे रहे हैं। जब वो आपको sale के समय पैसा दे रहा है तो आप उसे Cash Discount भी दे रहे हैं।
तो कितना हो जाएगा देखते हैं, less two percent cash discount, ये दस हज़ार अस्सी का आपका कितना हो जाएगा आइए देखते हैं। ये आपका आएगा दो सौ एक पॉइंट सिक्स जीरो, तो आप इसे राउंड ऑफ कर देंगे दो सौ दो बन जाएगा। पॉइंट फाइव या फाइव से ऊपर हो तो बढ़ा देते हैं, पॉइंट फाइव से नीचे हो तो घटा देते हैं। तो दो सौ एक पॉइंट छः आया, मैंने दो सौ दो कर दिया। तो आपकी नेट पेमेंट कितनी निकल आएगी, जब आप टू हंड्रेड टू को लेस कर देंगे तो आपकी नेट पेमेंट आ जाएगी nine eight seven eight, nine eight seven eight, यानी आपको इतने रुपये रिसीव हो जाएंगे। तो आपको एक्चुअल में कितना पैसा मिला, nine eight seven eight amount received. ऊपर वाला जो लिखा था मैंने वो रिसीवेबल था। रिसीवेबल मतलब अगर आपको पैसा हैंड टू हैंड नहीं मिलता तो डेटर्स आप इतना लेते, लेकिन चूंकि आपको उसने हैंड टू हैंड पे कर दिया तो आपने उसे दो परसेंट का और डिस्काउंट दे दिया, तो अब आपको इतना अमाउंट रिसीव हुआ। तो आइए एंट्री लिख के दिखाता हूँ मैं इसको आपकी। तो देखिए उसकी एंट्री मैं आपको लिख के दिखाता हूँ। एंट्री क्या बनेगी आपकी, पैसा मिलेगा आपको कैश या बैंक में से मिलेगा, तो मैंने दोनों नाम लिख दिए, पता नहीं आपको किस चीज़ में मिलेगा। तो कैश या बैंक डेबिट। आप डिस्काउंट दे रहे थे Cash Discount, क्योंकि उसने आपको हैंड टू हैंड पेमेंट कर दी तो आपने कैश काउंट भी दिया, डिस्काउंट अलाउड डेबिट। टू आपकी सेल्स रेवेन्यू आपका बढ़ गया, credit to output C G S T, to output S G S T. ये आपकी लाइबिलिटी है जो आप टैक्स लेते हैं, ये आपको गवर्नमेंट को पे करना होता है, लाइबिलिटी बढ़ गई क्रेडिट। आपकी सेल्स कितने की थी, नाइन थाउजेंड की। जो Trade Discount के बाद अमाउंट आता है वो हमारी sale वैल्यू या purchase वैल्यू होती है। जी एस टी था फाइव फोर्टी का, फाइव फोर्टी का। ये सिंपल तरीका अमाउंट फिल करने का। डिस्काउंट आपका कितना आया था टू हंड्रेड टू, और ये आपका आया था nine eight seven eight, nine eight seven eight. तो आपका टोटल मैच कर लीजिए, हो रहा है दस हज़ार अस्सी, दो गए तो दो हज़ार नौ हज़ार आठ सौ अस्सी और दो सौ, हाँ जी हो रहा है बिल्कुल। Being good sold and amount received, बिल्कुल सिंपल नरेशन है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर करते हैं ट्वेंटी थ्री। ट्वेंटी थ्री में क्या है आइए देखते हैं। Pass journal entry for purchases of goods by Amrit. आपको गुड्स खरीदने की एंट्री करनी है। किसने खरीदे? अमृत ने, जो कहाँ का है? दिल्ली का। किससे खरीदे? फ्रॉम आयुर, आयुर प्रोडक्ट। ये कहाँ के हैं? आगरा के हैं। स्टेट चेंज हो गया, एक है दिल्ली एक है यू पी, तो IGST लगेगा। कितने में खरीदें? ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में। लेस करना है Trade Discount पंद्रह परसेंट और ऐड करना है IGST बारह परसेंट। सिंपल सी एंट्री है। कैश आपको गिवन नहीं है तो आपने उधार खरीदे हैं, नाम गिवन है। तो देखिए मैं आपको पहले वर्किंग समझाता हूँ, फिर मैं आपको एंट्री भी पास कर दूंगा। ट्वेंटी थ्री सॉल्यूशन है आपका। सबसे पहले आपको लिखना है इसमें एम आर पी या लिस्ट प्राइस। तो लिस्ट प्राइस या purchase की जो वैल्यू बोल रखी है, purchase price before trade discount वाला, ये आपका कितना है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। इसमें से लेस करना है trade discount at the rate ten percent, sorry fifteen percent इस बार, हर बार टेन परसेंट होता है, इस बार फिफ्टीन परसेंट है। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका सैंतीस सौ पचास, थ्री सेवन फाइव जीरो। तो कितना बचेगा ये आपका, ये आपका बचेगा इक्कीस दो सौ पचास। ये आपकी आ गई नेट purchase प्राइस, जिस वैल्यू पे आप purchase को रिकॉर्ड करेंगे, नेट purchase प्राइस जो Trade Discount के बाद आती है। आज की क्लास में मैंने आपको यही समझाया है, ऑल्दो हम ये सब पहले से करते आ रहे हैं, लेकिन आज को मैं आपको डिटेल में अच्छे से बार बार रिपीट करा है। आइए अब इस पर क्या लगाना है, टैक्स लगाना है। आपने सामान ख़रीदा है तो input I G S T, I G S T क्यों, पहली बात तो क्वेश्चन ने बोला है, लेकिन वैसे क्यों, क्योंकि इंटर स्टेट purchase है, आपने यू पी से ख़रीदे और आप हो दिल्ली के, तो इक्कीस दो सौ पचास का बारह परसेंट कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टू फाइव फाइव जीरो। तो आप टोटलिंग कर दो, कितनी आ जाएगी, two three eight double zero. ये आपका आ जाएगा अमाउंट पेबल या इनवॉइस वैल्यू, या इनवॉइस वैल्यू, जिस वैल्यू पे आपने टोटल सामान ख़रीदा टैक्स मिला के, इतना रुपया आपको पे करना है। तो एंट्री क्या बनेगी, purchase आपका एक्सपेंस है, purchases account debit, input I G S T आपका एसेट है डेबिट, टू किससे ख़रीदा है, Ayur product, to Ayur products. तो आपका purchase में कितना आएगा, इक्कीस दो सौ पचास, जो Trade Discount लेस करने के बाद आता है। जीएसटी में आएगा आपका टू फाइव फाइव जीरो और two three double eight zero आएगा आपका आयुर प्रोडक्ट्स में। ये कौन सा अमाउंट है, ये आपका अमाउंट होता है जो आपको टोटल पे करना है क्रेडिटर को। और क्वेश्चन में आपने कैश में ख़रीदे नहीं है, चेक से पेमेंट की नहीं है, तो उधार है, तो इतने रुपए की आपकी लाइबिलिटी क्रेडिटर के नाम से क्रिएट हो गई, टैक्स मिला के आप पेमेंट देंगे। यही करते आ रहे हैं हम नॉर्मली। तो आइए आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन ट्वेंटी फोर पढ़ते हैं मेरे साथ साथ। Pass journal entry for purchases of goods. आपने गुड्स खरीदे हैं अमृत ने, फिर से अमृत नाम है जो दिल्ली का है, किससे खरीदे? एड पेन से खरीदे, इस बार एड पेन से, वो भी दिल्ली का है। पंद्रह के थे, लेस करना है trade discount ten percent and cash discount three percent. C G S T S G S T कितना है, छः परसेंट है। और बोल रहे हैं मान के चलिए पेमेंट आपको टाइम पे हो गई है, यानी इस पर पेमेंट टाइम पे हो गई है। तो क्या एंट्री बनेगी देखते हैं। तो क्या एंट्री बनेगी, आपकी पेमेंट अगर हो गई है तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर मैं आपको वर्किंग समझा देता हूँ। लिस्ट प्राइस या purchase प्राइस कितना है चेक करते हैं। यह है आपका फिफ्टीन थाउजेंड, ये सारी फिगर रुपीस में है। यह है आपका फिफ्टीन थाउजेंड। इस प्राइस पे आपको देना है trade discount, ten percent trade discount इस बार, तो पिछली बार पंद्रह परसेंट था, तो ये हो जाएगा आपका एक हज़ार पाँच सौ, ये आपका आ गया तेरह हज़ार पाँच सौ। आगे क्या बोला है, वो बोल रहा है आपको लगाना है C G S T S G S T. तो ये आपकी आ गई net purchase price, net purchase price. अब आपको ऐड करना है CGST और SGST. तो आप खरीद रहे हैं तो input CGST और input S G S T at the rate six percent six percent. तेरह हज़ार पाँच सौ का छः परसेंट छः परसेंट कितना हो जाएगा आपका, ये आपका अमाउंट आ जाएगा eight one zero eight one zero, आठ सौ दस आठ सौ दस। तो टोटलिंग कर लीजिए, तेरह पाँच सौ में आप सोलह सौ जोड़ दीजिए तो ये आपका बन जाएगा आठ आठ सोलह, चौदह हज़ार, पंद्रह हज़ार एक सौ बीस, पंद्रह हज़ार एक सौ बीस आ जाएगा आपका। ये आपका आ गया पंद्रह हज़ार एक सौ बीस। और अब इतना आपको पे करना था, ये था आपका अमाउंट पेबल, ये था आपका अमाउंट पेबल, यानी आपको इतना पे करना था। लेकिन क्या बोल रहा है क्वेश्चन ने आगे, आपने पेमेंट कर दिए at the time of purchase, यानी कैश purchase है, आपने उधार में नहीं खरीदा, पेमेंट कर दिए at the time of purchase ही, तो जिसकी वजह से आपको मिल रहा है Cash Discount. अगर पेमेंट नहीं करते तो Cash Discount की बात ही नहीं करता क्वेश्चन। क्वेश्चन ने Cash Discount दिया ही क्यों, क्योंकि वो बता रहा है कि आप पेमेंट कर रहे हो हैंड टू हैंड। तो अगर आप हैंड टू हैंड पेमेंट कर देते हो या पार्ट पेमेंट कर देते हो तो जितना आपने पार्ट पेमेंट करा है उस पर आपको Cash Discount मिलेगा, और अगर पूरा कराए तो पूरे पे Cash Discount मिलेगा। तो आइए लेस करते हैं two percent cash discount. दो परसेंट Cash Discount कितना हो जाएगा आपका, पंद्रह हज़ार एक सौ बीस रुपये का दो परसेंट, ये आपका हो जाएगा फोर फाइव फोर। तो नेट आपका कितना आ जाएगा one four six six six. ये आपने एक्चुअल पे करा, ये आपने एक्चुअल पे करा, इतना आपको डिस्काउंट मिल गया, यानी actually actual amount paid. पे इतना करना था लेकिन आपने हैंड टू हैंड कर दिया तो आपने एक्चुअल में इतना पे करा, तो आपका कैश या बैंक इतने से कम होगा, डिस्काउंट रिसीव रेवेन्यू है बढ़ेगा, क्रेडिट होगा इतने से, और जीएसटी आपका खर्चा है, एसेट है, आपने पे करा है, डेबिट होगा, और purchase आपका एक्सपेंस है बढ़ेगा इतने से। तो एंट्री लिख के दिखाता हूँ आपको, purchases account debit net purchase price से जो आपकी Trade Discount या Cash Discount के बाद आती है। आज तो मैंने आपको यही बताया बार बार। आपने पे करा है जीएसटी, आपका एसेट है, तो input igst या CGST, CGST है, C G S T account debit eight one zero, input S G S T account debit eight one zero, to आपका कैश या बैंक, आपको नहीं पता तो आप ऑब्लिक करके लिख दीजिए, और टू आपको मिला डिस्काउंट रिसीव्ड, तो कैश या बैंक डेबिट और to discount receive. Cash bank में कितना आएगा आपके one four six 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 जो आपने एक्चुअल पे करा, और डिस्काउंट कितने का मिला आपको फोर फिफ्टी फोर का, तो ये आपका टोटल बराबर हो जाएगा पंद्रह एक सौ बीस। मैं फिर से बताता हूँ आपको एंट्री। आपने गुड्स खरीदे, सबसे पहले आपने purchase प्राइस लिखी या लिस्ट प्राइस, ये होती है आपकी एम आर पी। इस पर आप लेस करते हो Trade Discount, ये आपका क्या नेट purchase प्राइस, इस पर आप लगाते हो टैक्स। उसके बाद आपकी आ गई अमाउंट पेबल। अगर आप पेमेंट नहीं करते तो क्रेडिटर आपकी लाइबिलिटी इतने रुपए से क्रिएट होती है। अगर आप पेमेंट नहीं करते तो एडजेल पेन जो आपके क्रेडिटर है जिनसे आपने सामान खरीदा है वो आपके क्रेडिटर बनते, इतने रुपए से आप उन्हें क्रेडिट करते हैं। लेकिन आप हैंड टू हैंड पेमेंट कर रहे हो तो उन्होंने आपको दो परसेंट का डिस्काउंट भी दे दिया, तो आपने एक्चुअल पे करा one four six six six, तो आपका कैश बैंक कितना कम हुआ one four six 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 से, डिस्काउंट रिसीव आपका रेवेन्यू बढ़ा फोर फाइव फोर से, sale आपकी सॉरी purchase आपकी एक्सपेंस है, एक्सपेंस इतने से बढ़ा, और उस पर आपने जो टैक्स दिया जीएसटी वो आपका एसेट है वो आपका इतने से बढ़ा। तो simple entry purchase debit, input C G S T debit, input S G S T debit, to cash bank, to discount receive, being goods purchase and payment made. अब मुझे उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे। अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या मेरे फेसबुक पेज पे मुझसे पूछ सकते हैं। और मैं आपको इस चैप्टर के जितने भी अब तक मैंने लेक्चर कराए हैं सबके लिंक मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। आपको किसी भी लेक्चर में डाउट हो, किसी भी टॉपिक में डाउट हो, आप लेक्चर को गो थ्रू करिए, आपको हेल्प मिलेगी। और अगर आपको तब भी समझ में नहीं आता है तो आप प्लीज़ मुझसे पूछिए, मैं आपको डेफिनेटली रिप्लाई करूँगा, डेफिनेटली मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करूँगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, bye bye.